नमस्कार अम्रेजनों आप देखें सोटी पार्ट सला उसी का बहुत बहुत स्वागत है सी उटी यूजिक एक्जाम कंप्लीट हो चुका है अब बच्चे पूछ रहे हैं कि सर एक्जाम देनी के बाद फर्दर वो कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो हमें पहल से ही दिमाग मे रखने हैं करने मतलब यह है कि हमें प्रिप्लानिंग करके रखना पड़ेगा क्योंकि एक्जाम दे चुके हो तो आपकी कॉंसलिंग होनी है अब यह प्रोसीजर है डिफरेंट डिफरेंट इनवर्सटी इसमें वह किस तरीके से होना है आप लोग को बहुत जाना जरूरी ह कल मैं आपको वीडियो दिया था जो लोग नहीं देखे हैं यूजिक बच्चे जाके देखें मैं आपको एडवांस से बता दिया हूँ कि कॉंसलिंग में कौन-कौन से इंप्वर्टन डॉक्मेंट्स लगने वाले हैं और उन डॉक्मेंट्स को कैसे बनवाना है यह तमाम स है आप अपना डॉक्मेंट्स समझाया होगा तो वीडियो जो है क्या है डिसकुप्शन में लिंक में जाएगा आज हम लोग डिसकुस करेंगे कि नेक्स्ट टिप क्या है स्यूट एक्जाम के बाद हर एक चीज डिसकुस करूंगा प्लीज वीडियो को लास तक देख रहा ह जो चैनल पर नया हो सब्सक्राइब करें बिलागम को प्रेस करें जिससे कोई भी अप्डेट मिस ना होना सकते यहां पर सबसे पहले आपको जो भी ऑफिस्यल नोडिफिकेशन आएंगे न जो कर्टाफ आता है वो अम लोग डिसका सहीं पर करेंगे सो प्लीज स्यूटी यूजी एग्जाम हो गया किसका दोवहजार चौववीस के लिए ठीक है दोवहजार चौववीस के लिए अपने ऐग्जाम दे लिया अब सिओक्झाइब के बाद सब्सक्राइब करेंगे और आप आप अपना रेजिस्टेशन करोगे यह इंटरस्ट तो करते हो वहाँ जाके कि हम इस पोर्स में चाहिए उसकी लिजबिटी क्रेट्रिय के कोई डिक कर सकते हो जैसे कि मैं आपको बीकॉम करना या आपको बीची मैस करना आं या बीची बायो करना चाहिए उसी तरीके से आप अगर जेनियू में जा रहे हो तो उस लेंग्वेज का डोमें होना चाहिए जिस सब्जेक्स के लिए जा रहे हो तो डियू में भी उसकी जो फोल की लोनी चाहिए तमाम चीज़ है ठीक है तो कहने के बंदब यह कि इनुवर्सिटी जो है कोई भी यह बीए जो जेनियू एक यह सब इनुवर्सिटी जो है अपने हाँ सिंगल सिंगल पोर्टल स्टार्ट करेंगी यह समय बदल भी सकता है जैसे बीए जो सकता है आज में बीए जाओंगा ठीक है तो बीए जू का आपको बता दूँगा लाइक डियू बड़ा जल्दी कर अब जाओंगा तो उमिद करता हूँ कि विक में वन विक में दीव जो है आपको अपडेट करते हैं जी उजी पोर्टल कप से स्टार्ट करेंगा अपने हाँ भी जेनियू का पता करके मैं आपको बता दूँगा ठीक है एक इनका एम भी है एक इनका अर्जी एस तरीके से कई सारे डिलेटेट कॉलेजेज तो ऐसा नहीं है इनका अलक से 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 आप यहां पर आपको मिलेगा देशें डियू में एप्रॉक्स सिंगल कैंपस है तो जैनियू में पोर्टल ओपन होगा आप रिश्टेशन तो रोगे वहां पर मिल जाते हैं तो आपको यह धिहान देना पड़ेगा कि आपकी जो चौइस आप इन्वर्सिटीज है जैसे आपको इलहावाथ जाना है तो इलहावाथ की पोर्टल पर अपडे इसका इन डेट लिए करेक्शन विडिव आ गया है यह तमाम से और फॉर्म भरने के बाद यानि इनवर्सिटेशन जब वो जाता है तो आपको थोड़े दिन गेट करना पड़ता है और थोड़े दिन गेट करने के बाद जो बच्चे उस इनवर्सिटी में गए हैं जैसे आपने अपनी काउंसलिंग कराए ठीक है अब बच्चे रेस्टेशन कराए है और वो कौर्स कौन सा है वो कौर्स हम लोग ले लेते हैं बीए ठीक है बीए के लिए इसे बच्चे यहां पर आगे अब बच्चे कितने आगे लगबख सब गो 40,000 ठीक है फुटी के बच्चे सब्सक्राइब बच्चे करेंगे अपना काउफ रिलीज करेगा ठीक है और इसी कटाफ की बेसिस पे आपका एडमिशन होगा इस प्रोसेस यानि के जब कटाफ हा जाता है तो इसके बाद प्रोसेस जो है यह भी मैं लिख देता हूँ और वह क्या है आपका कोर्सलोकेशन ठीक है कोर्सलोकेशन जो है इसी के बेसिस पे आपके के बेसिस रिसाइड़ होते है और जयसे आप फी पेमेंट करते हो आपका फाइनल एडिन हो जाते है तो अब बच्यों को मायिट में क्या चीज़ckt रखनी है तो आप क्या करो ना आपका जो कोर्स है कोर्स किस इनसदीग है हम कितना अधीया चोथा कर सकते हो मैं आप हम आप अपना इन्वर्सटी लेके चलर रहा है जो भी निट यंद में लेकर चल रहे हैं जो भी इन्वरसिटी इस पॉर्टल आप क्या करो अभी से दो कि अभी स्थम प्लब नहीं को फूर्प नहीं है को फिर जर्ट नहीं है ठीक है अभी रिजल्ट यहां पर आपका आड़ कर लेन रियों तो आंसर की पाद इनुवर्सविटी रेजिस्टेशन के पाद आपका एक कटाफ ठीक है और कटाफ के बाद फैनली कोर्स अलोकेशन